अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ ईज़ी कुकिंग विद अलीना। कैसे हैं आप? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सो, आज आपके लिए मैं एक और न्यू रेसिपी लाई हूँ जिसका नाम है आलू के पराठे की। बहुत ही मज़ेदार और क्रिस्पी बनते हैं। सो, अब आलू सो अब हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, आलू के पराठों के लिए हमें क्या क्या चाहिए? पटाटोस, थोड़ा सा टमाटर आधा, थोड़े से धनिया, लेमन, नमक, लाल मिर्च और थोड़ी सी मेथी और धनिया पाउडर। सो, अब हम सबसे पहले आलू को मैश कर लेंगे। बहुत अच्छे से मैश करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेथी से बहुत अच्छी खुशबू आती है, सो इस वजह से डालते हैं। और प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और बेल आइकन के बटन को क्लिक कीजिए, और जैसे आपको हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो मिल सके। और लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। जी तो हम आपको अपने पटाटोस मैश करके दिखाते हैं। जी तो आप देख सकते हैं कितने मज़ेदार से और अच्छे से हमने मैश कर लिया है पटाटोस को। ऐसे ही बिल्कुल आपको मैश करना है। बहुत ही इजी रेसिपी है ये, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और बहुत ही क्रिस्पी पराठा बनता है ये। सो अब हम अब हम अपनी ऑयल डालेंगे। जी तो ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो जाए, फिर इसमें हम अपने टमाटर ऐड करेंगे। चलें तो ऑयल गर्म जी तो हमारा ऑयल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम अपने टमाटर ऐड करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हमने हाफ टमाटर डाला है और इसको मिक्स कर लेंगे। टमाटर हमारा गल जाएगा अच्छे से। तो फिर इसमें हम अपने पटाटो और दूसरे मसाले ऐड करेंगे। ये तो हम अपना धनिया भी इसमें अभी ही ऐड कर लेंगे। बिस्मिल्लाह। चलें तो हमारे टमाटर गल जाए तो फिर हम आपको दिखाते हैं। तो टमाटर हमने आधे से ज़्यादा गल चुके हैं, आप देख सकते हैं इतने टमाटर में गला नहीं है ज़्यादा नहीं, ठीक। बाकी सारे टमाटर वैसे ही गल जाएंगे। तो सबसे पहले हम मेथी मेथी ऐड करेंगे, बिल्कुल थोड़ी सी, जस्ट टेस्ट के लिए। उसके बाद हम आधा चम्मच नमक का ऐड करेंगे। उसके बाद हम एक चम्मच लाल मिर्च का ऐड करेंगे। उसके बाद हम एक चम्मच धनिया पाउडर का ऐड करेंगे भर के। उसके बाद हम आधा लेमन ऐड करेंगे। लेमन से खट्टापन आता है, बहुत ही मज़ेदार सा टेस्ट होता है। तो हम थोड़ा सा इनको अच्छे से पका लेंगे मसाले को। ये तो मसाला हमारा अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम अपने पटाटोज ऐड कर लेंगे। जी तो हम अब अच्छे से अपने पटाटोस को मसाले में ऐड कर रहे हैं। जी तो हमें बस एक मिनट पकाना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारे आलू बॉइल्ड हैं पहले से ही, सो इस वजह से। जी तो हमारी ये रेसिपी डन है, ठीक। तो अब इसका हम गैस ऑफ करके, फ्लेम ऑफ करके फिर हम आपको आगे रेसिपी दिखाते हैं। अब हम अपनी रोटी को बेल लेंगे अच्छे से। जी तो हम आपको रोटी बेल के दिखाते हैं। जी तो एक रोटी हमने बेल ली है, तो अब हम दूसरी रोटी बेलने जा रहे हैं, ठीक। तो दूसरी भी हम आपको दिखाते हैं। तो ये अब हम अपनी रोटी इस साइड पे रख देते हैं, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलें तो आप देख सकते हैं हमने दोनों रोटियां बेल ली हैं। तो अब इसमें हम अपने मसाला जो बनाया था आलूओं का वो ऐड करेंगे। हम्म जी तो ऐसे ऐसे हम अपना मसाला लगा लेंगे। बहुत ही मज़ेदार सा ये पराठा बनता है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही क्रिस्पी बनता है। अच्छे से हम फिल कर लेंगे मसाले को। जी तो आप देख रहे हैं कि हमने अच्छे से मसाले को फिल कर लिया, ठीक। तो अब इसके ऊपर हम अपनी जो दूसरी रोटी हमने बनाई थी वो डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी हाँ, सो आप देख सकते हैं कि मैंने मज़ेदार से पराठा को हमने डबल कर लिया है बहुत ही अच्छी तरीके से। तो अब इसमें हम थोड़ा सा आटा ऊपर से लगाएंगे सूखा, और रोटी को हम बेल लेंगे। चलें तो हम आपको रोटी को जी तो हमारी रोटी तैयार है। अब इसमें हम तवा हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम अपनी रोटी डाल देंगे। जी तो पहले हमें कच्ची पक्की पकानी है और फिर इसमें हमें अपना ऑयल डालना है, ठीक। सो अब हमारी आधी सी यहाँ से पक जाए, आधी सी उस साइड से, तो फिर हम अपना ऑयल डालते हैं। जी तो एक साइड से हमारी हल्की सी रोटी पक चुकी है, अब दूसरी साइड से पक जाए। जी तो दोनों साइड से हमारी रोटी अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम इस साइड पे तेल लगा लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर हम अपनी ये रोटी जी तो ये हमारे दोनों साइड अच्छे से पक जाएंगे अब। जी तो अब अपने अपने पराठे का आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। जी तो आप देख सकते हैं मज़ेदार सा क्रिस्पी पराठा रेडी है। सो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को क्लिक कीजिए और लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। सो ऐसी ही अच्छी वीडियो के साथ हम आपके साथ मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। Thanks for watching.